नमस्कार दोस्तों, यदि आप अक्टूबर 2023 में हिमाचल प्रदेश के दो बेहद खूबसूरत हिल स्टेशन shimla और कुल्लू मनाली घूमने का प्लान बना रहे हैं तो आज ytbharat पर इस वीडियो के फर्स्ट पार्ट में मैं आपके लिए shimla और कुल्लू मनाली का Weather Report लेकर के आ गया हूं। कैसा मौसम रहेगा, कितना टेम्परेचर रहेगा, क्या स्नोफॉल होगी, क्या रेनफॉल होगी, पूरे महीने के अंदर अक्टूबर 2023 के ये सारी जानकारी आज ytbharat के इस वीडियो में दी जाएगी। सेकंड पार्ट में मैं आपको shimla के साथ कुल्लू मनाली का एक ऐसा टूर पैकेज बताऊंगा जिसके रेट्स हैं बेहद कम और उसके साथ-साथ आप अपनी एक प्राइवेट कार में बैठ करके दिल्ली से shimla और उसके बाद कुल्लू मनाली घूमते हुए वापस दिल्ली आ सकेंगे। एक ऐसा टूर पैकेज जो बाय प्राइवेट कार होने वाला है, जबरदस्त ही रहेगा आपके लिए, इसको बताऊंगा वीडियो के सेकंड पार्ट में। आइए सबसे पहले आपको ytbharat पर Weather Report बताता हूं shimla की अक्टूबर 2023 में। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट अक्टूबर से लेकर के आपके सेकंड से लेकर के और यहां पर आपको पूरा 31 अक्टूबर तक की रिपोर्ट दिखाई जा रही है। यहां पर अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो दिन का टेम्परेचर 1 अक्टूबर को 27 डिग्री रहने वाला है और आगे 2-3 को भी आप देखें तो लगभग 27 डिग्री से 31 डिग्री के बीच में वेरी कर रहा है दिन का टेम्परेचर। और उसके बाद अगर आप देखें तो 31 अक्टूबर आते आते टेम्परेचर दिन का डाउन हो रहा है, 23 डिग्री पर आ रहा है। धीरे धीरे जैसे जैसे आपकी गर्मियां कम होती चली जा रही हैं, सर्दियां आती चली जा रही हैं, टेम्परेचर लगातार डाउन होता चला जा रहा है। और आप देख सकते हैं 31 अक्टूबर को रात का टेम्परेचर 13 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है। जहां पर दिन है 23 डिग्री, वहां पर रात है आपका 13 डिग्री सेल्सियस पर। और आप देख सकते हैं 31 अक्टूबर का टेम्परेचर रात का 13 डिग्री सेल्सियस है और दिन का 23 डिग्री सेल्सियस होने वाला है। यही आप फर्स्ट अक्टूबर को अगर देखेंगे तो दिन का टेम्परेचर 27 डिग्री और रात का टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस है। तो यहाँ पर अक्टूबर महीने का एंड होते होते टेम्परेचर आपका डिप कर जाएगा और रातें बहुत ठंडी होना स्टार्ट हो जाएंगी। इसके साथ साथ रेनफॉल की बात करें तो 27 अक्टूबर को, 29 अक्टूबर को, 30 अक्टूबर को रेनफॉल हो सकती है, क्योंकि अब रेनफॉल का सीजन धीरे-धीरे स्टार्ट होगा और यही रेनफॉल आगे जाकर के दिसंबर एंड में जो आपके क्रिसमस का न्यू ईयर का टाइम होता है और उसके बाद जनवरी फरवरी के अंदर लगातार shimla में स्नोफॉल आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों सबसे बड़ा आपका सवाल रहता है कि shimla के अंदर अच्छी स्नोफॉल होती है, ज़्यादा स्नोफॉल होती है कि कुल्लू मनाली में होता है।
एक बिल्कुल मैं स्पष्ट आंसर दूंगा, क्लियर आंसर दूंगा कि अगर आपको स्नोफॉल देखना है तो कुल्लू मनाली से बेस्ट प्लेस हो नहीं सकता। जो दिसंबर के 20 के बाद से स्नोफॉल स्टार्ट होती है वो अप्रैल 2024 तक आपकी चलने वाली है। लेकिन shimla की बात करें तो स्नोफॉल कम होती है, जनवरी में आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है और उसके बाद फरवरी में कम हो जाती है। दिसंबर के एंड के वीक में ये आपको स्नोफॉल देखने को मिल सकती है क्रिसमस के आसपास। तो आप अगर प्लान बना रहे हैं तो इसके अकॉर्डिंग ही बनाइए। लेकिन हम shimla के मौसम की बात करें, वेदर की बात करें और ओवरऑल इन्वायरमेंट की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त टूरिस्ट प्लेस है और वहाँ की वाइब बिल्कुल अलग होती है अदर हिमाचल प्रदेश के हिल स्टेशन से। तो shimla भी घूम करके आइए, कुल्लू मनाली घूम करके आइए। सबसे सस्ता सॉल्यूशन आज ytbharat पर दिया जा रहा है। अब देख लेते हैं मनाली की Weather Report के बारे में। यहाँ पर हम मनाली टाइप करते हैं और मनाली की Weather Report देख लेते हैं। मनाली हिमाचल प्रदेश आपको लेकर के चल रहा हूँ और मनाली हिमाचल प्रदेश के अंदर हम सेलेक्ट करेंगे, सबसे पहले मंथली रिपोर्ट में जाएंगे और उसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे मंथली रिपोर्ट के अंदर अक्टूबर मंथ को। यहाँ पर चलते हैं, अक्टूबर 2023 को सेलेक्ट करते हैं। अब यहाँ पर मंथली रिपोर्ट लाइव आपके सामने ytbharat पर दिखाई जा रही है। दोस्तों shimla के कंपेयर में आपको मनाली का टेम्परेचर कम मिलने वाला है और यहाँ पर स्नोफॉल भी जैसे मैंने आपको बताई ज़्यादा पड़ती है। अक्टूबर महीने के अंदर आपकी फर्स्ट अक्टूबर को दिन का टेम्परेचर जहां पे 22 डिग्री सेल्सियस है, वहां पर रात का टेम्परेचर 6 डिग्री सेल्सियस रहने वाला है। दोस्तों ये डिफरेंस है, वहां पर जो 15 डिग्री सेल्सियस है, यहाँ पे रात का टेम्परेचर 6 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना हुआ है। और अगर हम हल्की हल्की रेनफॉल की बात करें तो रेन आपकी सेकंड अक्टूबर को पड़ रही है, 5 अक्टूबर को पड़ रही है, 7 अक्टूबर को संभावना है, 8 को संभावना है। इसके साथ साथ देख लेते हैं 26, 27, 28, 29 और 30 के अक्टूबर को भी संभावना है रेनफॉल होने की। और कुछ कुछ डिग्री सेल्सियस हम देखें कुछ कुछ डेट्स पर कि टेम्परेचर 1 डिग्री सेल्सियस भी जा रहा है। जहां पर 1 अक्टूबर को 6 डिग्री सेल्सियस है, वहां पर रात को बिल्कुल फ्रीज होने वाली है रातें। 16 अक्टूबर से 1 डिग्री सेल्सियस दिखा रहा है, 16, 17, 18 और 19 को तो दोस्तों 0 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि यहाँ पर जबरदस्त ठंडी रातें होने वाली हैं। 19 को भी 0, 20 को भी 0, 21 को भी 0, 22 को 0 और 23 को तो हद ही पार कर दी, माइनस वन में टेम्परेचर आ जाएगा। दोस्तों अगर आप असली ठंड का मजा लेना चाहते हैं तो कुल्लू मनाली होकर के आइए, लेकिन एम्बियंस एक नंबर है shimla की, तो वहां पर भी होकर के आना जरूरी है। 29 को भी माइनस वन है, 30 को भी माइनस वन है और उसके बाद आगे आने वाले महीनों में ये माइनस और टेम्परेचर ज़्यादा इंक्रीज होता चला जाएगा क्योंकि स्नोफॉल का टाइम धीरे-धीरे आना शुरू हो चुका है। आइए अब दोस्तों चलते हैं वीडियो के सेकंड पार्ट के अंदर। फर्स्ट पार्ट में आपने कुल्लू मनाली के साथ-साथ शिमला का Weather Report देखा अक्टूबर महीने का। ये हर महीने अब Weather Report आपको देखने को मिलेगी, साथ में ही आपको स्नोफॉल प्रेडिक्शन भी बताया जाएगा। और एक बात दोस्तों यकीन मानिए कि हर साल हम ytbharat पर स्नोफॉल प्रेडिक्शन लेकर के आते हैं। कई सारी अलग-अलग वेबसाइटों के कॉम्बिनेशन को मिला करके, वहाँ की गवर्नमेंट एजेंसीज के कॉम्बिनेशन को मिला करके एग्जैक्ट आपको स्नोफॉल की डेट बताई जाती है। 95% ये एक्यूरेट डेट्स होती हैं। आगे के महीनों में जैसे ही स्नोफॉल आने की संभावना होगी, ytbharat पर सबसे पहले आपको जानकारी दी जाएगी। इसलिए यदि आपने ytbharat को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तुरंत सब्सक्राइब कर लो, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाओ, ऑल को सेलेक्ट करो और बन जाओ ytbharat की फैमिली का हिस्सा। नाउ फ्रेंड्स, टाइम हो चुका है कुल्लू मनाली और शिमला का टूर पैकेज की जानकारी देने के बारे में। ये पैकेज आपका बाय प्राइवेट कार होने वाला है। दिल्ली से बैठ करके आप शिमला जाओगे, मनाली जाओगे, वापस आप दिल्ली आपको ड्रॉप कर दिया जाएगा। सेडान कार का ये पैकेज होने वाला है। 5 नाइट 6 डेज का ये पैकेज है। डिलक्स पैकेज की कॉस्ट है मात्र पंद्रह हजार पाँच सौ रुपये पर हेड की कॉस्ट आने वाली है। मनाली में आपको Aarti villa, four season cottage, red apple, Siraj international cottage, white mountain या इससे सिमिलर दिया जाएगा। शिमला में Alpine Hilton, hotel Narayan by Triund, Lords villa, royal vista, hotel Avalanche या इससे सिमिलर दिया जा रहा है। अब बात कर लेते हैं डे वाइज आइटनरी की। दिल्ली से फर्स्ट डे आप या एयरपोर्ट या रेलवे स्टेशन से पिकअप होगा, उसके बाद आप निकल जाएंगे शिमला की जर्नी पर। लगभग साढ़े तीन सौ किलोमीटर के आसपास की जर्नी होती है। सात घंटे के आसपास, आठ घंटे में आप आराम से यहाँ पर कवर कर लेंगे। यहाँ पर आपको टेम्पो ट्रैवलर भी प्रोवाइड किया जा सकता है, डिपेंड करता है आपके ग्रुप साइज के ऊपर। शिमला के होटल में पहुंचिए, चेक इन करिए, रिलैक्स हो जाइए, ओवरनाइट आप रिलैक्स कर सकते हैं, लीजर है आसपास में घूमने के लिए। उसके बाद ये आपको मैं द रिज का दिखा रहा हूँ, जहाँ पे आपको क्राइस्ट चर्च दिख रहा है। ये क्राइस्ट चर्च बहुत ही आइकॉनिक है, आप शिमला में इसके बारे में ज़रूर जानते होंगे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों डे टू के बारे में। इस दिन आप कुफरी जाएंगे, नालदेहरा जाएंगे, शिमला की लोकल साइट सीइंग करेंगे। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करिए, निकल जाइए कुफरी के लिए। कुफरी सबसे एडवेंचरस प्लेसेस में से एक है, जहां पर स्नोफॉल के दिनों में आपको ज़बरदस्त ब्यूटी देखने को मिलती है। ये सबसे ऊंचे पॉइंट पर है शिमला के, जहां से आप शिमला के आसपास की सारी चोटियों और वादियों और इम्पोर्टेंट प्लेसेस को देख सकते हैं। यहाँ पर आप Himalayan national park, pony and yak ride कर सकते हैं, एंडलेस हिमालयन पनोरमा देख सकते हैं, उसके बाद आप निकलेंगे Indian Institute of Advance Studies, Sankat Mochan temple, Jakhu temple, Tara Devi temple, Mall Road, the Ridge also visit करेंगे। Second oldest church of North India the Christ Church. Evening return हो जाएंगे होटल के अंदर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, ये आपको थोड़ा सा ब्यूटीफुल दिखाया जा रहा है, ब्यूटी दिखाई जा रही है shimla की डे थ्री के बारे में बात कर लेते हैं। इस दिन आप जाएंगे shimla से manali, ऑन द वे आप कुल्लू घूमेंगे, सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करिए, चेकआउट कर दीजिए होटल से, कार में बैठ करके निकल जाइए manali. रास्ते में आप कुल्लू वैली के नज़ारे लीजिए, कुल्लू रिवर को देखिए, पैराग्लाइडिंग पॉइंट पे जाइए, राफ्टिंग पॉइंट पर जाइए, एंजॉय करिए। अगर कुछ एक्टिविटी करना चाहते हैं जैसे river rafting, paragliding, zipline, hot balloon करना चाहते हैं, सब अपनी ऑन कॉस्ट पे आप कर सकते हैं। इवनिंग पहुंचिए manali, ओवरनाइट स्टे रहेगा इस दिन आपका manali में। ये आप फोटोग्राफ देख सकते हैं। अब चलते हैं डे फोर पर। इस दिन आप जाएंगे हिमाचल प्रदेश के कुल्लू manali में सबसे एडवेंचरस प्लेस पर, जिसे हम सोलांग वैली स्नो पॉइंट के नाम से जानते हैं। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करिए, गेट रेडी हो जाइए स्नो पॉइंट के लिए, सोलांग वैली जाइए जो लगभग तेरह से पंद्रह किलोमीटर दूर है manali के माल रोड से। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करके नौ बजे के आसपास निकल जाइए। जितना जल्दी आप निकलेंगे उतना ही जल्दी आप आराम से घूम करके आ सकते हैं वापस अपने होटल के अंदर। सोलांग वैली के अंदर बहुत सारी एडवेंचर एक्टिविटी कर सकते हैं। यहाँ पर आप स्नो स्कूटर कर सकते हैं, स्कीइंग कर सकते हैं, पैराशूटिंग कर सकते हैं, पैराग्लाइडिंग कर सकते हैं, जॉर्बिंग कर सकते हैं। और अगर लंच की बात करें तो लंच के सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। फोटोग्राफी करवानी है तो फोटोग्राफी के सारे ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। हार्ड कॉपी फोटोग्राफी क्लिक करवाने के बाद आपको विद इन वन आवर प्रोवाइड कर दी जाएगी। लगभग हंड्रेड रुपीज़ की कॉस्ट आती है। डे फाइव पर आप manali के लोकल साइट सीइंग करेंगे। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करिए, गेट रेडी हो जाइए manali के लोकल साइट सीइंग के लिए जो लगभग तीन घंटे के आसपास होती है। इस दिन आप जाएंगे हडिम्बा देवी टेम्पल जो पंद्रह सौ तिरपन में बना हुआ पगोडा आर्किटेक्चर है। क्लब हाउस जाएंगे, यहाँ पर कुछ इंडोर और आउटडोर एक्टिविटी होती हैं, अपनी ऑन कॉस्ट पे कर सकते हैं। एंट्री टिकट लगभग बीस रुपए के आसपास है पर हेड, वो आपको दे करके एंट्री करनी होगी। तिब्बतन मॉनेस्ट्री जाएंगे, वन विहार जाएंगे, वशिष्ठ टेम्पल जाएंगे। पूरा घूमने के बाद इवनिंग बैक करेंगे होटल के अंदर, डिनर करेंगे, ओवरनाइट स्टे रहेगा आपका manali में। अगर आप माल रोड पर जाकर के कुछ शॉपिंग करना चाहते हैं फैमिली फ्रेंड्स के लिए तो आप कर सकते हैं। डे सिक्स पर आप manali से दिल्ली के लिए निकल जाएंगे। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट करिए, चेकआउट करिए होटल से, दिल्ली के लिए निकल जाइए। ऑनवर्ड जर्नी आपकी होने वाली है, रेलवे स्टेशन या एयरपोर्ट पर आपका ड्रॉप कर दिया जाएगा। बहुत ही सुंदर मेमोरीज के साथ ये आपका ट्रिप यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। कॉस्ट आपको पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये मैंने पहले ही बता दी है। होटल ये ऑप्शन है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। अगर आपने ytbharat को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इंडिया और इंटरनेशनल के इसी तरह की ट्रैवल डिटेल पता लगाने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाएं, ऑल को सेलेक्ट करें और बन जाएं ytbharat की एक फैमिली का हिस्सा। मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद जय भारत, बनी रहिए ytbharat पर। धन्यवाद, नमस्कार।
सब्सक्राइब कीजिए ytbharat channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।